लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था जायरिस्कोपी कबल का जो इफेक्ट था वो बढ़ा था किस के उपर अपना प्लीन के उपर उससे पहले हमने पढ़ा था रोटर के उपर अभी हम पढ़ेंगे क्या इफेक्ट पड़ेगा अपना का शिप फे टतकी शिप के अंधर भी क्या होता है रोटर होता है और रोटर करता रहता है उसके अंधर तो कहां होगा बी सुप यह हमारा यह पिछे थे नदिखिनिए यह only और यह रोटर है यहां पर जो इसमें रोटेट करता है जिसके कार्ण शिप आ गया पीछे होती है ओके अभी कहा है कि शिप के अंदर भी क्या प्लेन की थे यह भी उपर नीचे आग दाएं बाएं मुव करता है तो यह रोटर भी मुव करेगा तो रोटर की एक्स यह जो कोई एक्सिस होगी जैसे यह अपना इदर रोटर लगाए तो क्या होगा या तो यह इस एक्सिस क्या बाउट रोटेट करेगा या इस एक्सिस क्या बाउट रोटेट करेगा तो कुल मिला करके हमारे प किसी और एक्सिस या तो इस एक्सिस किया बाउट क्या होगी रोटेट होगी तो हमार क्या आएगा एक जार इसको पिक इफेक्ट यह जार इसको पिक कपल जनरेट होगा यहां पर भी ऐसे प्लेन में हुआ था ठीक है तो वह हम डिसकस करेंगे अभी तो पहले कुछ बेसिक च पार्ट होता है उसको स्टन बोल देते हैं क्योंकि निमेरिकल्स में यह चीज़ डायक्ट बोल देंगी स्टन तो आपको पता हूं अच्छी कि स्टन कौन साइड अपनी तो यह पीछे वाली साइड को स्टन बोलते हैं ओके इस तरह से राइट एंड साइड को स्टार बोर् साइड बाती फेंट वियूव बेकल बेसिक की अगरी तो अब इसमें कौन कौन सी मॉमेंट हो देकि अ कि शृप के एस तीन मूवप्र होती है, पिलैन में भी एक मूवंट होती है कौन- इस टीरिंग पिचिंग और रोलिंग Harini podcasts sutra क्या है सँब से पहले एक अभूर स्टीरिंग तो te है आपना इसको एक लिफ साइड में सटीर करती जा राइट साइड में स्टीर still कि भूमादी पीछिंग मतलब कि इस एक्षीस के आबाउट गी इस तरह से मोुकर करें तो इसको बोलते हैं पिछिंग किस एक्षीस के अबाउट इस एक्षीस के अबाउट जह पिचिंग हो गी ऑसे तरह से अगर इस एक्सिस के अबाउट रोट इट की तो इस टीरिंग इधर जाएगी या इधर जाएगी और ये इस एक्सिस के अबाउट की इस तरह से ऑगे तो इसमें तीन तरह की मूवमेंट हो सकती है इस टीरिंग पिचिंग और रोलिंग तो ये बेसिक पता होना जाएगी कि क्या-क्या बोलते हैं उनको तो ये तीन तरह की है मूवमेंट हो सकती है अब इसके भी उसी तरह से प्रॉब्लम्स होती है कि चायोस्कॉपी कपल किधर जन्रेट होगा एक्टिव कपल रीक्टिव कपल वही हमें देखना है तो सारी चीज़े हो ही है इसके हम प्रॉब्लम्स ले सकते हैं डारेक्ट वैसे बाकी इसमें कुछ है नहीं सारी चीज़े हो यसी की वैसी हैं तो इसमें वही सारी चीज़े हैं बड़ा सा ठीक है यह देख लेते हैं जासे स्टेरिंग इस टर्निंग अफ ए कंप्लीट शीप कर लेफ्ट व राइट अब लेफ्टो राइट वाइलिट फॉर्वर्वर्ड मुस मतलब जब आगे की तरह गुमते हैं गुमाते हैं तो इस टेरिंग करते हैं उसको इस्टेरिंग बता रहा है इसमें कुछ अलग बात है नहीं विजए जो मैंने आपको बताई है इसका कुछ निमेरिकल देख लेता है पहले इसका अपना ऐरो प्लेन का तो देखो एन ऐरो प्लेन मेंक्स ए कंप्लीट हाफ साइकल और 50 मिटर रेडियस किस्टी मिटर रेडियस की हाफ साइकल बनाता है ड्वाट्स लेफ्ट साइड में वाइल फ्लाइंग 20 किलो मेटर पर आवर तो हमारे पास यह इस तरह की डिए इस तरह से गोंके जा रहे हैं ओके यह रीडियस है कि इसकी वेलोसिटी है यह है वी ओके तो देखो आर गीवन है किलो मेटर पर आवर है मिटर पा सेकंड में इसका मास्के वी ओन्वानची रीडियस व्गाइडियस व्गाइशन गीवन है कि एंल है आरभीम की वन है ठीक है पूच्छा किया इसके अंदर में ने फाइंड ता गार उसको पी कपल तक गया हुता है आई हुमेंगा हूं पार न sensible कि हमारी पांस आ समय कर लिया है उमेगा हमारे पार डाय डाय है एक यitchens मिल गया मैं तो chairs 5000 और आ मेंगा पी ऑंधी सेस्स क्छला था में इता best रॉटाइट झालर रहा था कोई एक्सिस माँ बीचे यह इस तरह ए तरह तो इस एक्सिस का बाउट रोटेट अही है यह इस तरह से वह रहे है एल्ड इस की वेलोसिटी यह मिल गया हमें तो जार इसको प्रक्राइब हो गया है ठीक है सिमिलरली सेम निमेरिकल सिप में बीची तरह से निमेरिकल होते हैं कि यह कुछ यह कुछ आलग चीज़े नहीं है यह सारी वही चीज़े हैं इसमें बैस यह पता रहा है कि यह इस तरह से ऊपर निचे उसके लिए डोती रहते हैं तो इसको इसको बोलते हैं एक तरसी स्पिनिंग इस पिनिंग वह रहा है ठीक है तो यह चीज़े हमारी यह कहीं यूजनीं ऑभी इसको चोड़ सकते हैं कुछ नहीं है तो ठीक है यह निमेरिकल पर आते हैं तर्बाइन रोटर शीप एक एज मास उप एट तन तो मास गीवन एट तन मतलब एक टन में वन थाउजन केजी होता है तो एट थाउजन किलोग्राम रेडियस ओव गायरेशन पॉइंट शिक्स मिटर यह की वैल्यू गीवन है रोटेट्स एट्टीन अंडर रपिम ओमेगा गीवन है एन गीवन है तो में का फाइंड कर लिए वैन लुकिंग फ्रॉम इस्टान इस्टान मतलब पीछे से देख रहे हूंगी तो कि जैसे हमने ब मेरिकल्स में आएंगे यह वर्ट्स डिटर्माइन दग गायरोस्कोपिक कपल सी फाइंड करना है इस शीप ट्रेवल हैंडर किलोमेटर पर आवर वी कीवन है एंड इस्टी तो दे लेफ्ट इने करू 75 मीटर रेडियस कीवन है शीप है उसका रोटर है जो की रोटेट कर र सुनन कर विच्छे देख रहा है तो यह इस तरफ मुव कर रहा है ऊट अब देखें जब यह इस तरह से मूव कर रहा है तो 550 तो यह फिंगर्स सी तरह से होगा बॉभी जब मारा घंटा मुतर होगा तो इक तरसे हमारी ओमेगा species की अपिलदिंग किवी मिव का कि टीक है यह शीप है कि यहां गई हमारी में ऑ मेदा एक की कि हम पीछे से देख रहे हैं कि अ कि फॉह कि रहे हैं तो शाल इसी तरह से व कह रहा रहा तो इसकी कि तरह हो गए गया है आ अब क्या बोंता नित्लिश्ट के जिख में लेफ्ट एंड में समय फ्री ऑजन नाट essayन वाए इसको इधर घुमा दिया अब अगर टॉप से देखेंगे यह चीप को कि यह माली जी शिप है तो उपर से देख रहे हैं तो किदर गुमाएं इसको लेफ्ट साइड में इधा है ओके ऐसे गुमाएं तो लेफ्ट गुमाएं तो मतलब इसको इधर गुमाना पड़ेगा इस एक्षिस के अबाउट तो इधर राइट हैं थम लग जाएगा अपना त किरिगर को फुमेगा को ओमेगा फी डाइरेक्शन में पर्टiट कर दो लिए omega है तो बहुत इस कापल अधल ओगए कपल और एहाँ है छिए कपल इस कीथ ऑस पो मतलब कि ऐसे लग रहा है तो यह इसके उपर कैसे लगी मैं साइड से देखेंगी तो इसका मतलब के इफेक्ट आए कि इसके स्टन को यह डाउन करेगा और नोज को अब करेगा ओके तो यहाँ पर देखो अगरा इस देखो राइज दबो और लोग दाइस ठीक है यह फाइंड करना था अफ कर दिया आपन ने पाकि वह सारी चीज चीज इसको आई ओमेगा ओमेगा पी ओमेगा पी फाइंड कर लिए आई फाइंड कर लिए तो देखें को दो पार्ट में डिवाइड करके पूश्त अगरे बड़े आसान आपके यह इकोन मेरिकल ने देख लीजे है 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 वे टर्माइड रोटर सी वेसल रोटेट इस आर्प्यम इस्पीड इस्पीड गीवन है तो ओमेगा मिल जाए तो लोकिंग लुकिंग फ्रॉम दास्टन पीछे से देख रहे हैं तो पीछे से देख र आप भिए जरख रागे तो फिंगर फिंगर को रतेंते दर थम तो नहीं आएगा तो तक अब इससे भी कि यह दूखए जो ठीक है उसके बाद क्या आ गाले कि मास की मन है तो इंवलर विलउसिटी फ़ॉन एटा рассказ कि कि और क्या दे रखके डिटर्माइन तो वैलुसिटी ओमेगा पी रखिए रखिए यह सब और कि डिटर्माइन जायोस्कोपी कापल ट्रांस्मिटिंग वह इस राइजिंग ही एक कापल की डाइक्षिं यह पर आएगा मैं कैसे जाए ये हैव्य हूं Kane लें कुछ इस तब होगा है होगा है सो कि तो हमारा फिंगर ऐसे हो दियुक्ष यह होगी है न यहीं यह होगी objet गाहेंगे तो यह फिंगर्स और यह अगना थंप तो देखो अब यह इधर का बायगा जब इसको इसको इधर रोटेट करेंगे तो याने इसको इधर और रोटेट करना पड़ेगा कि यह तोड़ा शैक्ट्च मिसी दी नाइन थाइन था शॉप कि इसको एत्रक्राइक कूल हेसे ए Combat तो जने हो गइस को देखना तो इस तरश होना चींव है गजुद है खोग तो तो एक्टिव के लिए दर आना चाहिए तो यह क्या होगा एक्टिव कपल उदर जाना चाहिए तो एक्टिव कपल कैसे होगा ऐसे तो हमें क्या करना पड़ेगा सुरी ओमेगा पी की डायरेक्शन यह होगा तो इसको अगर जब हम लेफ्ट साइड में करेंगे ओके तो हमारा यह वाला इस टोंक तो यह पुछा है इसमें कि यह हमने फैन्द करती है तो आसान ने मेरिकल साथ है कोई बड़ी चीज होती नहीं है आसानी से सोल कर रहेंगे हम ठीक है बाकि नेक्स्ट टोपिक हम करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में थैंक्यू फॉर वच्छिंग